पेशकश। दोस्तों, ऐसे ही लाजवाब गाने हम सुनते रहेंगे, लेकिन समय की पाबंदी देख के हम आगे का अगला नगमा सुनने जा रहे हैं। आज के हमारे voice of Indian presence old is gold इस कार्यक्रम के हमारे जो खास मेहमान है, हमारे चीफ गेस्ट है, आदरणीय श्री हीरालाल भाई मृग का हम जोरदार तालियों से स्वागत करते हैं और उनको मंच पर आमंत्रित करते हैं हम।
हीरालाल भाई मंच पे आने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन एक बात कह दूं, जैसे उनका नाम है हीरालाल, तो सही में वो अवार्ड किंग है और हमारे मुलुंड के, मुंबई के, इंडिया के हीरे हैं। तो हीरालाल भाई के लिए जोरदार तालियां।
आवाज़ के दुनिया के दोस्तों, जब मैं महफिल ऐसी जमी हुई है कि आज गाना तो गाने का बहुत शौक है मुझे, नो डाउट अबाउट it, मैं गा भी सकता हूँ, लेकिन तीन चार दिन से मेरी तबीयत अच्छी नहीं है, उसी हिसाब से मैं गले का आवाज़ भी निकाल नहीं सकता हूँ। अदरवाइज़ जो मैंने अभी गाना सुना, चुने हुए गाने तो करीब तीन या चार थे और अभी भी बहुत आने वाले हैं, इसलिए मैं किसको भी डिस्टर्ब करना नहीं चाहता हूँ। लेकिन मैं ये विश करता हूँ कि वॉइस ऑफ इंडिया का दोनों भाइयों आगे आवे और Umesh ji as well as Prakash ji दोनों आगे बहुत आगे आवे। और आज की जो महफिल में जितने ये जमे हुए हैं उससे चार गुना हमने उनको प्रॉमिस किया हुआ है, इनसे चार गुना एटलीस्ट रहेंगे और छत्तीस म्यूजिशियन साथ में रहेंगे। और नहीं है। Thank you, thank you very much.
और ये सही बात है, हीरालाल भाई से हमारी तीन महीने से बात चल रही है कि वो कह रहे हैं कि 36 म्यूजिशियन के साथ हम कालिदास में वॉइस ऑफ इंडियन के साथ एक प्रोग्राम करेंगे और जल्द ही, बहुत ही जल्द हम तारीख अनाउंस करेंगे और बस कुछ दिनों की बात है, दिल थाम के बैठिए। Thank you.
Voice of Indian presence, आज हम जो ये कार्यक्रम सुन रहे हैं, वॉइस ऑफ इंडियन के फाउंडर और आज के इस कार्यक्रम के हमारे ऑर्गेनाइजर आदरणीय उमेश भाई विंची और आदरणीय प्रकाश भाई चंदे जी का हम तहे दिल से स्वागत करते हैं, शुक्रिया करते हैं। एक बार जोरदार तालियां दोनों के लिए। 2017 से ये voice of Indian singing competition की बेहतरीन शुरुआत हुई थी और तब से लेके आज तक ये सुनहरा सफ़र, संगीतमय सफ़र जारी है। कई सिंगर्स ने यहाँ से गाना सीख के आज वो प्रोफेशनली परफॉर्म कर रहे हैं। तो एक बार ज़ोरदार तालियां हो जाए। हम उमेश भाई से और प्रकाश भाई से गुजारिश करेंगे हमारे दर्शकों से दो शब्द कहें।
आज महफिल इतनी ज़बरदस्त जमी है तो हम हमारा कुछ जो आपने तो सामने देख ही दिया, देख लिया प्रैक्टिकल, तो हम कुछ ज़्यादा नहीं बताएंगे। सिर्फ जब भी वॉइस ऑफ INDIAN का कोई भी प्रोग्राम है, आपको अगर कंफर्टेबल है तो आते रहिए, सुने, सुनते रहिए और मज़े लेते रहिए। That's it.
एक बात सिर्फ दो शब्दों में ख़त्म करते हैं कि हमारा मकसद एक ही है कि आप यहाँ से पूरे वर्ल्ड में कहीं पर भी जाओ, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन दिन में पहुँच ही जाते हो, लेकिन यहाँ से यहाँ जाना पता नहीं कितने साल लगते हैं, पूरी ज़िंदगी निकल जाती है। बस हम, हमारा काम यही है, यहाँ से वहाँ लेके जाना। Thank you.
Thank you. जिंदगी की हर सुबह कुछ शर्तें देकर जाती है, जिंदगी की हर सुबह कुछ शर्तें देकर जाती है, जिंदगी की हर शाम कुछ तजुर्बे लेकर आती है। और जब शाम की बात आती है तो किशोर कुमार जी का गाया हुआ बेहद प्यारा सा नगमा, वो शाम कुछ अजीब थी, ये प्यारा सा गीत पेश करेंगे शशिकांत जी।